Hello welcome to study one four seven. कैसे हो आप सब? और आपके लिए एक सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से वैकेंसी जारी हो चुकी है। Male female all India candidates के लिए वैकेंसी निकाली गई है और ये वैकेंसी कम से कम भी 4300 प्लस, कितने 4300 प्लस पदों पर यहाँ पर वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। तो अपन इसमें देखते हैं ये वैकेंसी किस डिपार्टमेंट के द्वारा निकाली गई है और कितनी पोस्टें रहने वाली है, क्या इसमें एलिजिबिलिटी रहेगी, क्या इसमें आपको फॉर्म फीस देखने को मिलेगी, कब कब इसके फॉर्म स्टार्ट होंगे और कब इसकी लास्ट डेट रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये निकाली गई है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, जो डिपार्टमेंट कौन सा है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। इसमें आ जाएगा डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी, जिसमें Bhabha atomic research centre BARC, Bhabha atomic research centre के द्वारा यह वैकेंसी जारी की गई है। तो यहाँ पर अपन फॉर्म ओपनिंग डेट की बात करें तो ओपनिंग डेट कितनी हो जाएगी, 24 मार्च 2024 अप्रैल 2023 से आपके फॉर्म स्टार्ट शुरू हो गए हैं। जो क्लोजिंग डेट कितनी हो जाएगी, 22 मई। क्या 24 अप्रैल से 22 मई तो आपको फॉर्म फीस फॉर्म देखने को मिलेंगे। बात करते हैं पोस्ट की अलग अलग, इसमें दो प्रकार की रिक्वायरमेंट आपको देखने को मिलेगी। एक रिक्वायरमेंट तो होगी आपकी डायरेक्ट और दूसरी होगी आपके ट्रेनिंग स्कीम बेस या स्टिपेंडरी ट्रेनिंग बेस पे आपको रिक्वायरमेंट देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर अपन डायरेक्ट रिक्वायरमेंट की बात करें तो इसमें अलग अलग तीन प्रकार की आपको पोस्ट दे रखी है। यहाँ पर आपको इसमें टोटल वैकेंसी दे रखी है। यहाँ पर इसमें क्लासिफिकेशन आ जाएगा कौन सी है, मतलब ग्रुप ए की है, ग्रुप बी की है, ग्रुप सी की है, और यहाँ पर पे लेवल और यहाँ पर एंट्री फीस देख रखी है, एंट्री पे दे, पे, पे दे रखा आपको। तो इसमें फर्स्ट अपन बात करें तो इसमें आ जाएगा टेक्निकल ऑफिसर सी। इसमें टोटल वैकेंसी कितनी है, 180, और ये ग्रुप ए की वैकेंसी है। और इसमें पे लेवल कितना हो जाएगा आपको, सैलरी में पे लेवल आपको 10 देखने को मिलेगा, जिसमें छप्पन हज़ार सौ आपको शुरुआती सैलरी देखने को मिलेगी। सेकंड अपन बात करें यहाँ पर साइंटिफिक असिस्टेंट बी की, तो साइंटिफिक असिस्टेंट बी में आपको 7 वैकेंसी देखने को मिलेगी और ये ग्रुप बी की वैकेंसी है जो पे लेवल 6 के, और यहाँ पर 35,400 आपको स्टार्टिंग एंट्री पे मिलेगा। फिर अपन थर्ड की बात करें तो यहाँ पर आ जाएगा टेक्नीशियन। तो टेक्नीशियन की बात करें तो टेक्नीशियन में आ जाएगा नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी हो जाएगी, 24। यहाँ पर ये ग्रुप सी की वैकेंसी है जो लेवल 3, और यहाँ पर 21,700 आपको पे एंट्री देखने को मिलेगा। फिर अपन सेकंड बात करें तो फर्स्ट तो आता है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, यहाँ पर तो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगा, और सेकंड में आ जाएगा ट्रेनिंग स्कीम बेस पे रिक्वायरमेंट आपको देखने को मिलेगा। तो अपन इसकी बात करें तो इसमें कैटेगरी है, कैटेगरी और फर्स्ट कैटेगरी है सेकंड कैटेगरी। फर्स्ट में टोटल 1216 पोस्ट आपको देखने को मिलेगी और कैटेगरी सेकंड में 2946 पोस्ट आपको देखने को मिलेगी। इसमें स्टिपेंड में क्या हो जाएगा, फर्स्ट ईयर में तो आपको जो कैटेगरी फर्स्ट है उसमें आपको फर्स्ट ईयर में तो 24,000 सैलरी देखने को मिलेगी, और कैटेगरी सेकंड में आपको 20,000 और सेकंड ईयर में आपको 26,000 और 22,000 आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। फिर अपन यहाँ पर बात करें टेक्निकल डायरेक्ट रिक्वायरमेंट में आ जाएगा टेक्निकल ऑफिसर की। डायरेक्ट रिक्वायरमेंट में अपन ने तीन प्रकार की पोस्ट देखी थी, उसमें पहला आ जाएगा टेक्निकल ऑफिसर की। तो टेक्निकल ऑफिसर में इसमें आ जाएगा bio science, life science, biochemistry, microbiology. इसमें आपको पोस्ट देखने को मिलेगी। यहाँ पर टोटल एक पोस्ट है, यहाँ पर जनरल की, ओबीसी की, एससी एसटी की कोई पोस्ट नहीं है। यहाँ पर ओनली ऑन ईडब्ल्यूएस की आपको एक पोस्ट देखने को मिलेगी। इसमें अपन क्वालिफिकेशन की बात करें तो मिनिमम इसमें क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, आपके पास एमएससी होनी चाहिए, जो बायो साइंस या लाइफ साइंस या बायोटेक्नोलॉजी या माइक्रोबायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी से आपके पास क्या होनी चाहिए, एमएससी होनी चाहिए। इसी प्रकार यहाँ पर केमिस्ट्री, फिजिक्स, आर्किटेक्चर, केमिकल और सिविल, कंप्यूटर साइंस, इनमें ये अलग अलग तमाम प्रकार की आपको पोस्टें देखने को मिलेगी कैटेगरी वाइज। इसमें एसटी में, ओएससी में, ओबीसी में, ईडब्ल्यूएस में, जनरल में, और यहाँ पर आपको टोटल पोस्ट देखने को मिलेगी। जहाँ पर अपन यहाँ पर सिविल की बात करते हैं तो सिविल में टोटल कितनी हो जाएगी, बीस पोस्ट है, जिनमें से एससी की अपन तीन, यहाँ पर आ जाएगा एसटी की एक, यहाँ पर आ जाएगी ओबीसी की छः, ईडब्ल्यूएस की तीन और जनरल की कितनी आ जाएगी सात। तो यहाँ पर टोटल कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी वैकेंसी आपको इसमें देखने को मिलेगी। और ये क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर क्वालिफिकेशन भी आप आगे यहाँ पर नोटिस में देख सकते हो। क्वालिफिकेशन यहाँ पर क्या देगा, जैसे अपन सिविल की बात करें तो सिविल में क्वालिफिकेशन क्या आ जाएगा, सिविल में आ जाएगा आप बीई या बीटेक होने चाहिए सिविल से। क्या होने चाहिए, बीई या बीटेक आपको सिविल से कंपलसरी होना ज़रूरी है। फिर यहाँ पर ये पोस्टें आ गई अलग अलग प्रकार की, यहाँ पर सात पोस्टें तो यहाँ देखने को मिल गई आप कंप्यूटर साइंस तक। फिर आपके पास यहाँ पर आठ नंबर की पोस्ट आएगी ड्रिलिंग, फिर नौ नंबर की electric, electrical, electronics, instrumental, mechanical, metallurgy और माइनिंग ये है। और यहाँ पर इन पे कैटेगरी वाइज आपको पोस्ट देखने को मिलेगी। और यहाँ पर क्या है, ये क्वालिफिकेशन देखने को मिलेगी अलग अलग। जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स की अपन बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक्स में क्या पोस्ट है, यहाँ पर ये एससी की चार, एसटी की दो, ओबीसी की पाँच, ईडब्ल्यूएस की एक और जनरल की तीन, टोटल कितनी हो जाएगी फिफ्टीन पोस्ट। अब इसमें आपको क्वालिफिकेशन की बात करें तो मिनिमम क्वालिफिकेशन या तो आपको बीई बीटेक इलेक्ट्रॉनिक्स से होना चाहिए, या इलेक्ट्रॉनिक्स या electrical, electronics and communication, electronics and control, electronics and instrumental, electrician and telecommunication से आपको क्या होना चाहिए, यहाँ पर क्वालिफिकेशन मांगी गई है। फिर अपन यहाँ पर फिफ्टी नंबर की पोस्ट भी आ जाएगा लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस, यहाँ पर टोटल जनरल में एक पोस्ट है, यहाँ पर S C, S T, O B C और ईडब्ल्यूएस में कोई पोस्ट देखने को नहीं मिलेगी। यहाँ पर आपको पचपन परसेंट मार्क्स होने चाहिए M M library information science with चार साल का आपको एक्सपीरियंस मांगा गया है, यहाँ पर आप देख लेना। और यहाँ पर विथ नेट पास होने चाहिए आप। फिर अपन यहाँ पर बात करें पीडब्ल्यूडी, पीडब्ल्यूडी आ जाएगा personal with bank benchmark disability in person के लिए क्या है, यहाँ पर एक एक वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी, जिसमें फिजिक्स में है, आर्किटेक्चर में और इलेक्ट्रॉनिक्स में, इनमें एक एक वैकेंसी आपको क्या मिलेगी, देखने को मिलेगी। अब यहाँ पर अपने पास ये तो आ गया था फर्स्ट। अब हम सेकंड की बात करें तो सेकंड में क्या आ जाएगा, सेकंड पोस्ट अपने पास क्या थी, सेकंड थी अपने पास साइंस साइंटिफिक असिस्टेंट की पोस्ट थी। क्या थी, साइंटिफिक असिस्टेंट की पोस्ट, जिसमें आ जाएगा food technology, home science, nutrition, जिसमें एससी की एक, एसटी की कोई पोस्ट नहीं दे रखी, ओबीसी की तीन, ईडब्ल्यूएस की कोई नहीं, जनरल की तीन। तो यहाँ पर टोटल कितनी हो जाएगी, सात पोस्टें दे रखी और आपको एमएससी होना चाहिए फूड फूड टेक्नोलॉजी से या फिर होम न्यूट्रिशन से साइंस आपको कंपलसरी होना चाहिए एमएससी। फिर यहाँ पर अपन थर्ड पॉइंट की बात करें या फिर थर्ड पोस्ट की बात करें तो ये आ जाएगी टेक्नीशियन की। तो टेक्नीशियन में आपके पास कौन सा ट्रेड है, बायोलियर अटेंडेंट का। यहाँ पर कितनी पोस्ट है, टोटल चौबीस पोस्ट आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या हो जाएगा, SSC plus second boiler attendance का आपके पास सर्टिफिकेट कंपलसरी मांगा गया है। ये तो आ गया अपने पास फर्स्ट स्कीम। अब अपन सेकंड की बात करें तो सेकंड में आ जाएगा ट्रेनिंग बेस। ट्रेनिंग बेस पे आपको जो बताई गई थी फर्स्ट में, तो क्या बताई गई थी, फर्स्ट में तो आपको बताई गई थी, मैं बता दूं आपको फर्स्ट में आपको यहाँ पर ऊपर अपन नोटिस में देखे थे, फर्स्ट में आपको डायरेक्ट रिक्वायरमेंट बताई गई थी, तो डायरेक्ट रिक्वायरमेंट में तो तीन पोस्टें आ गई थी तमाम। फिर आ जाएगा ट्रेनिंग स्कीम, ट्रेनिंग स्कीम में कैटेगरी सेकंड और कैटेगरी टू थी। तो इसमें कैटेगरी अपन फर्स्ट की बात करें तो कैटेगरी फर्स्ट में यहाँ पर आ जाएगी biochemistry, bioscience, life science, इसमें ये तमाम प्रकार की पोस्टें दे रखी है आपको कैटेगरीज वाइज, और यहाँ पर आपको ये क्वालिफिकेशन दे रखी है। फिर यहाँ पर अपन केमिस्ट्री की बात करें, फिजिक्स की बात करें तो यहाँ पर अलग अलग कैटेगरी वाइज पोस्ट दे रखी है। यहाँ पर टोटल जैसे कि फिजिक्स में 117 पोस्ट है, यहाँ पर फिजिक्स में क्या हो जाएगा, एमएससी होनी चाहिए फिजिक्स के with physics as major subject and chemistry, mathematics, static biology and subsidiary object, और M S B S C with physics, chemistry and mathematics as subject with equal weightage के हिसाब से आपके पास क्या होना चाहिए, इसमें क्वालिफिकेशन होना चाहिए। फिर यहाँ पर कंप्यूटर साइंस आ जाएगा, agriculture, horticulture, chemical, electrical, electronics, electronics and communication, फिर आ जाएगा मैकेनिकल, मेटलर्जी। यहाँ पर आपके पास अलग अलग तमाम प्रकार की यहाँ पर पोस्टें आप यहाँ पर नोटिफिकेशन में देख सकते हो। फिर यहाँ पर ये आ जाएगा बैकवर्ड के लिए ये अलग अलग प्रकार की पोस्ट है और उनमें एक एक दो दो तीन तीन चार चार पाँच पाँच कितने इसमें वैकेंसी है। फिर यहाँ पर अपन बात करें second second category, first category में तो वो आएगा, सेकंड कैटेगरी क्या है, स्टेप स्टेपेंडरी ट्रेनिंग। तो सेकंड कैटेगरी में यहाँ पर आ जाएगा fitter, turner, welder, welder, mechanic, mechanical tool, electronic, electrician और इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिशियन।
मैकेनिक्स, यहाँ पर एससी, यहाँ पर तमाम, यहाँ पर सबसे अच्छी पोस्ट आपको दिखाई गई। यहाँ पर टोटल कितनी पोस्ट है फिल्टर में 698 है, यहाँ पर टर्नर में यहाँ पर 213, 99 है, 18 399 और इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स में क्या मैकेनिक में क्या है यहाँ पर 226 पोस्ट देखने को मिलेगी। और इन सब में क्वालिफिकेशन आपको एक ही मांगी गई है, कौन सी, SSC with science and math with a minimum 60% mark in aggregate plus trade certificate आपको होना ज़रूरी है। फिर यहाँ पर नेक्स्ट पोस्ट की बात करें तो ये नेक्स्ट पोस्ट भी आप यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर तमाम प्रकार की यहाँ पर ये पोस्टें देखने को मिलेगी आपको और उस हिसाब से आपको क्या क्वालिफिकेशन भी दी गई है और अलग-अलग कैटेगरी वाइज आपको पोस्ट भी दी गई है। फिर अपन यहाँ पर चलते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट पर। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट की अपन बात करें तो यहाँ पर आएगा अपने पास, यहाँ पर आएगा अपने पास मेडिकल में, तो इसमें आ जाएगा लो विजन और हाई विजन। तो इसमें आ जाएगा विजुअली एक्ट सिक्स बाई एट और less than twenty by sixteen up to three by sixty up to ten by twenty two hundred in the better eyes with best possibly correction, limitation of the field vision substance sub standing and angle to less than 40 degree up to 10 degree. ये आपको क्या मेडिकल में आइज के लिए देखना है। फिर अपन यहाँ पर फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो फिजिकल स्टैंडर्ड में क्या आ जाएगा आपके पास, मिनिमम हाइट कितनी हो चाहिए, 160 सेंटीमीटर आपको मिनिमम हाइट देखने को मिलेगी और मिनिमम वेटेज कितना होना चाहिए, 45.5 केजी का आपको पास क्या होना चाहिए, मिनिमम वेटेज आपको, वेटेज आपका होना चाहिए। फिर अपन यहाँ पर एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर एज लिमिट भी पोस्ट के हिसाब से आपको एज लिमिट में रिलैक्सेशन दिया गया है और मिनिमम और मैक्सिमम एज यहाँ पर आपको डिसाइड की गई है। तो यहाँ पर डायरेक्ट अपन रिक्वायरमेंट की बात करें तो इसमें पोस्ट क्या है और फिर यहाँ पर मिनिमम एज और मैक्सिमम एज। तो यहाँ पर पोस्ट जैसे अपन फर्स्ट में देखा था अपन ने तीन प्रकार की पोस्ट थी, उसमें technician, technical officer, scientific assistant और टेक्नीशियन बी की आपको पोस्ट है। इसमें मिनिमम एज क्या है, 18 से 35 साल आपको, 30-35 साल आपको मिनिमम एज दे रखी है। और यहाँ पर मिनिमम एज का क्राइटेरिया दे रखा जो आप 1988 से पहले आपका जन्म नहीं हुआ हो और 2005 के बाद आपका जन्म नहीं हुआ, मतलब 1988 से आपके 2005 के बीच में आपका जिसका भी जन्म हुआ है वो यहाँ पर टेक्निकल ऑफिसर की पोस्ट के लिए क्या है, एप्लीकेबल है। फिर अपन कैटेगरी सेकंड में आ जाएगा, यहाँ पर ये मिनिमम एज 19 साल है और मैक्सिमम एज कितनी है 24। और कैटेगरी सेकंड में कितना आ जाएगा, स्टेपेंडरी ट्रेनिंग में मिनिमम एज कितनी है 18 और मैक्सिमम कितनी है 22। यहाँ भी आपको 2001 से 2005 के बीच में आपका क्या होना चाहिए, बर्थ होना चाहिए। यहाँ पर अपन का बात करें कैटेगरी वाइज आपको रिलैक्सेशन दिया गया है तो इसमें कैटेगरी में आ जाएगा जैसे OBC, ST, PWD, PWD, OBC. यहाँ पर ओबीसी को 3 साल का दिया गया है, एससी एसटी को 5 साल का, 10, 13, 15 साल का इनको क्या दिया गया है, यहाँ पर एज रिलैक्सेशन दिया गया है।
फिर यहाँ पर अपन नेक्स्ट चलते हैं, एज रिलैक्सेशन आपके पास आ गया। फिर सिलेक्शन मेथड की अपन बात करें तो सिलेक्शन मेथड में क्या हो जाएगा, इसमें आ जाएगा टेक्निकल ऑफिसर, साइंटिफिक असिस्टेंट और category category first stipendiary training. तो यहाँ पर फर्स्ट में आ जाएगा, यहाँ पर आप ये देख लें selection will be based on performance in interview, मतलब आपका इंटरव्यू के आधार पर, आपकी परफॉर्मेंस के आधार पर आपका क्या किया जाएगा, फाइनल सिलेक्शन किया जाएगा। फिर यहाँ पर साइंटिफिक असिस्टेंट में अपन सिलेक्शन की बात करें, फाइनल असिस्टेंट में सिलेक्शन कैसे होगा, तो इसमें होगा कंप्यूटर बेस, आपके पास स्क्रीनिंग टेस्ट होगा एक घंटे का, और उसमें क्या हो जाएंगे, उसमें चालीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे, जिसमें तीन marks will be awarded each, प्रत्येक तीन मार्क्स आपको क्या दिए जाएंगे, सही क्वेश्चन के दिए जाएंगे, और एक क्वेश्चन अगर गलत होगा आपका तो एक नंबर उसका नेगेटिव मार्किंग की जाएगी। फिर उसके बाद में क्या होगा, आपको test shall be short listed for interview. Test होने के बाद आपका क्या हो जाएगा, इंटरव्यू, और इंटरव्यू में सेलेक्ट होने के बाद आप क्या हो जाओगे, आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। फिर अपन यहाँ पर थर्ड की बात करें तो यहाँ पर टेक्नीशियन बी या और कैटेगरी सेकंड स्टिपेंडरी ट्रेनिंग की बात करें तो यहाँ पर ये तीन फेज में आपको देखने को मिलेगा इसका सिलेक्शन प्रोसेस। फर्स्ट में तो क्या हो जाएगा, प्रीमिलियर स्टेप, प्रीमिलियर प्रीमिलियर टेस्ट हो जाएगा, सेकंड में क्या हो जाएगा, एडवांस टेस्ट हो जाएगा, और थर्ड स्टेज में क्या हो जाएगा आपके पास स्किल टेस्ट आपको देखने को मिलेगा। प्रीमिलियर टेस्ट की बात करें यहाँ पर अपन सिलेबस, तो इसमें जो प्राइमरी ये टेस्ट होगा पहले, फिर बाद में क्या हो जाएगा, फिर बाद में एडवांस, और फिर क्या आ जाएगा, देन यहाँ पर हो जाएगा स्किल टेस्ट। तो प्राइमरी अपन टेस्ट की बात करें तो इसमें क्या हो जाएगा, मैथ के कितने हो जाएंगे, बीस क्वेश्चन, टोटल पचास क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे मल्टीपल चॉइस के, मल्टीपल चॉइस फोर ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। साइंस की बात करें तो साइंस में भी यहाँ पर बीस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, और जनरल अवेयरनेस के यहाँ पर आपको दस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो बीस, बीस और बीस कितने हो गए, टोटल फिफ्टी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। और एक नंबर का एक सही का तीन, तीन नंबर है, और एक गलत क्वेश्चन का आपको एक नंबर डेडिकेट मतलब डिडक्टेड या माइनस किया जाएगा। फिर यहाँ पर अपन सेकेंड स्टेज की बात करें तो फर्स्ट तो हो जाएगा प्राइमरी टेस्ट, सेकंड की बात करें सेकंड हो जाएगा एडवांस टेस्ट। कौन सा हो जाएगा, एडवांस टेस्ट। तो इसमें आ जाएगा द टेस्ट विल कॉम्प्राइज पचास, यहाँ पर आपको वही मल्टीपल क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। फिर आ जाएगा तीन नंबर का आपको एक सही आंसर का आपको तीन नंबर दिया जाएगा, और गलत आंसर का आपके पास क्या कराया जाएगा, एक मार्क्स काटा जाएगा। फिर आ जाएगा merit list of candidate will appear stage two, जो भी स्टेज टू में आप मेरिट लिस्ट में आओगे उसके लिए आपको क्या करने पड़ेंगे, फिर थर्ड स्टेज के लिए आपको आगे पास कर दिया जाएगा स्किल टेस्ट के लिए। फिर स्टेज थर्ड में स्किल टेस्ट, तो स्किल टेस्ट में भी आप ये देख लो कि the number of candidate short listed skill test depend on number of candidate qualification stage two, मतलब आप स्टेज टू में आपका जो स्कोर रहेगा उसके बेस पे ही आप स्टेज थ्री में क्वालिफाई कर पाओगे, उस हिसाब से आपको क्वालिफाई किया जाएगा।
फिर हाउ टू अप्लाई, तो हाउ टू अप्लाई में क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये BARC online exam dot com की आपको वेबसाइट पे जाना है, BARC की भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर की आपको वहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है और वहाँ जाकर आपको फॉर्म फिल करना है। अब यहाँ पर इम्पोर्टेंट बात करें तो यहाँ पर इम्पोर्टेंट आ जाएगा एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहने वाली है। तो एप्लीकेशन फ़ीस भी अलग अलग पोस्ट के हिसाब से आपको अलग अलग देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर अपन बात करें टेक्निकल ऑफिसर ऑफिसर की, तो यहाँ पर आपको पाँच सौ रुपये फीस देखने को मिलेगी। कैटेगरी एच डब्ल्यू यहाँ पर इनमें फीस एक्सेम्प्ट मतलब यहाँ पर आपको रिलैक्सेशन दिया जाएगा। फिर यहाँ पर साइंटिफिक असिस्टेंट में यहाँ पर डेढ़ सौ रुपये देना होगा और टेक्नीशियन में आपको सौ रुपये आपको फीस देनी होगी। फिर स्टेप एंट्री में इसमें कैटेगरी फर्स्ट और कैटेगरी सेकंड, कैटेगरी फर्स्ट में तो आपको डेढ़ सौ रुपये और कैटेगरी सेकंड में आपके फॉर्म फीस कितनी लगने वाली है, सौ रुपये, मतलब आपके फॉर्म फीस ज़्यादा भारी नहीं है। सेंटर ऑफ एग्जाम की बात करें, सेंटर ऑफ एग्जाम अमृतसर, यहाँ पर कोल्हापुर, इम्फाल, कोहिमा, जयपुर, यहाँ पर सब जयपुर, जोधपुर सब जगह यहाँ पर आपके सेंटर बनाए गए हैं। और एडमिशन ऑफ एग्ज़ाम, तो यहाँ था ये BARC के द्वारा निकाली गई vacancy Bhabha atomic research centre, जो यहाँ पर आपको 4300 प्लस पदों पर आपको ये वैकेंसी देखने को मिलेगी। क्या 4300 प्लस, 4300 प्लस वैकेंसी आपको 4374 कुछ वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। 4300 प्लस मान के चलो आप तो, तो 4300 प्लस वैकेंसी बहुत ज़्यादा वैकेंसी स्टूडेंट ये फॉर्म ज़रूर अप्लाई कर दीजिएगा। और 24 अप्रैल से एग्ज़ाम, 24 अप्रैल से फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और ये 22 मई तक, क्या 22 मई 2023 तक इनकी फॉर्म डेट रहने वाली है, लास्ट डेट रहने वाली है। अगर आपने फॉर्म फिल नहीं किया तो आप फॉर्म फिल ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसे ही और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।